हेलो एवरीवन, आज की हमारी वीडियो है ख़ास तौर पर यूपी बोर्ड के क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए। स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है, आपका जो अब सिलेबस बचा है, रिड्यूस्ड सिलेबस, वो केवल 70% है और उसी 70% में जो आपकी पोइट्री बुक है उसमें से आज हम सेकंड Poem लेकर आए हैं जिसका नाम है True Beauty. True Beauty by Thomas Carew. This is a very small poem, as you can see. There are only two stanzas in this poem of 6 lines each. Thus, there are only 12 lines in total. आज की इस वीडियो में हम इस Poem को एक्सप्लेन करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, थोड़ा हिंट एक्सप्लेनेशन के बारे में भी देते चलेंगे कि हम कैसे लिख सकते हैं, है ना। और साथ ही साथ इसी वीडियो में हम इसका Central Idea भी क्लियर करेंगे और Central Idea इस बार आने के चांसेस ज़्यादा हैं इस Poem के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं True Beauty by Thomas Carew. इस Poem को स्टार्ट करने से पहले let's discuss its theme. True beauty, सच्ची सुंदरता के बारे में ये बात कर रहे हैं यहाँ पर। It means कि कोई झूठी सुंदरता भी होती होगी। सच्ची सुंदरता से इनका जो तात्पर्य है वो है स्पिरिचुअल ब्यूटी, आत्मिक सुंदरता, मन की सुंदरता या गुणों की सुंदरता। और जो दूसरी सुंदरता है वो है फिजिकल ब्यूटी, जिसके बारे में इन्होंने बात की है। तो इस Poem में आपके केवल दो स्टेंजाज हैं। जो पहला स्टेंजा है छह लाइन का, उसमें इन्होंने बात की है फिजिकल ब्यूटी की और फिजिकल लव की। और जो दूसरा स्टेंजा है छह लाइन का, उसमें बात की है इन्होंने स्पिरिचुअल ब्यूटी की। इनके हिसाब से ब्यूटी दो प्रकार की है। एक तो है आपकी True Beauty यानी सच्ची सुंदरता, जिसे आप आत्मिक सुंदरता कह सकते हैं, स्पिरिचुअल ब्यूटी कह सकते हैं, या गुणों की सुंदरता, मन की सुंदरता कह सकते हैं, ठीक है। और दूसरी सुंदरता की जो इन्होंने बात की है वो फिजिकल ब्यूटी है, जिसे इन्होंने झूठी सुंदरता बताया है, ठीक है। इस कविता पर आगे बढ़ने से पहले मैं एक आपसे प्रश्न पूछता हूं कि क्या सुंदरता आंखों से देखे जाने का विषय है? Can you see beauty through your eyes? उत्तर शायद हो सकता है आपका कि हाँ, सुंदरता हम देख सकते हैं, हमने बहुत सारे लोगों को देखा है जो सुंदर हैं, हम मूवीज़ देखते हैं उसमें बहुत बहुत सारी एक्ट्रेसेस देखी हैं, बहुत सारे एक्टर्स देखे हैं, हमारी गली में, हमारे मोहल्ले में अब तमाम सुंदर लोग हैं। तो आप समझिए कि आप जो देख पा रहे हैं वो किसी व्यक्ति के आँख, नाक, कान, गाल, होठ, बाल, ये सारी चीज़ें आप देख रहे हैं, उनके कपड़े, उनका रहने का ढंग, उनका चलने का ढंग, ये सारी चीज़ें आप देख रहे हैं। आपको सुंदरता दिखाई नहीं दे सकती। सुंदरता आंखों से देखे जाने का विषय नहीं है। That is the thing I want to clear out. देखिए, आप नाउन पढ़ते हैं तो उसमें आपको एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन पढ़ाया जाता है।
एक ऐसा नाउन जिसे भाववाचक कहते हैं, जो आंखों से नहीं दिखाई देता, इवन पांचों ज्ञानेंद्रियों से वो परसीव नहीं किया जा सकता है, उसे हम कहते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। और सुंदरता भी एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, भाववाचक संज्ञा है, क्योंकि सुंदरता बाहर कहीं नहीं है, सुंदरता अपने मन का विषय है। देखिए पहली लाइन जो यहाँ लिखी है कि beauty lies in the eyes of viewers, सुंदरता देखने वाले की आंखों में होती है, उसके मन में होती है। दुनिया में ना कोई व्यक्ति सुंदर है और ना बदसूरत है। कहा गया है कि nobody is beautiful और ugly in this world, our thinking makes it so. हमारी सोच किसी व्यक्ति को सुंदर या बदसूरत बना देती है, कोई व्यक्ति सुंदर या बदसूरत नहीं होता। सुंदर से सुंदर व्यक्ति भी किसी न किसी को बहुत बदसूरत लगता है और कुरूप से कुरूप व्यक्ति भी किसी न किसी के लिए बहुत सुंदर हो सकता है। जैसे एक उदाहरण दूं मैं आपको, छोटा सा बच्चा है, उसकी नाक निकल रही है, चड्डी खराब कर रखी है, लेकिन उसकी माँ के लिए वो फिर भी बहुत सुंदर है, बहुत क्यूट है। ठीक है, तो सुंदरता जो है वो बाहर नहीं है, सुंदरता व्यक्ति के मन में होती है। ये दोनों लाइंस जो मैं बता रहा हूँ वो इसलिए बता रहा हूँ कि Poem आपकी बहुत आसान और बहुत सरल हो जाएगी, समझ में आपकी अच्छे से आ जाएगी कि सुंदरता जो है वो देखे जाने का विषय नहीं है, महसूस करने का विषय है और देखने वाले की आंखों में होती है सुंदरता, बाहर कहीं नहीं है, किसी के चेहरे पर सुंदरता नहीं होती है। और दूसरी लाइन यहाँ पर लिखी हुई है ब्यूटी विदाउट वर्च्यूज, बिना गुणों के सुंदरता, is like a rose without fragrance. इस प्रकार है मानो कि कोई फूल, मानो कि कोई गुलाब जिसमें खुशबू नहीं होती, या like a tree without shade, या ऐसे वृक्ष के समान है, ऐसे पेड़ के समान है जिसकी छाया नहीं होती। तो गुलाब को अगर हम पसंद करते हैं, किसी ने गुलाब की तारीफ़ की है तो उसकी बनावट के लिए नहीं की है, उससे बहुत बहुत सुंदर फूल इस दुनिया में हैं, लेकिन उसकी जो खुशबू है वो उसे काबिल तारीफ़ बना देती है। इसी तरह से वृक्ष अगर छाया नहीं देता, जैसे कहा जाता है कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। तो इतना बड़ा पेड़ है लेकिन कोई पंथी है, कोई राहगीर है, कोई पासर बाई है, अगर दो मिनट सुस्ताने की सोचेगा तो उसकी छाया उसको वहाँ पेड़ के नीचे नहीं मिलेगी। तो बिना गुणों के सुंदरता ऐसी ही होती है। व्यक्ति फिजिकली कितना ही सुंदर हो ले, कितने ही सुंदर बाल करा ले, कितना ही फैशन में रुपया लगा दे, कितनी ही अच्छी जीन्स शर्ट पहन ले, कितना ही बढ़िया चश्मा लगा ले, मूछें रखा ले, लेकिन व्यक्ति बिना गुणों के महान नहीं बन सकता है। उसके गुण नहीं तो एक हाइब्रिड फूल की तरह रह जाता है वो। ब्यूटी विदाउट वर्च्यू, बिना गुणों की सुंदरता एक खुशबू रहित गुलाब के समान है या छाया रहित वृक्ष के समान है। तो अब आगे बढ़ते हैं हम अपनी Poem में।
तो आपका पहला स्टेंजा है ये छह लाइन का फर्स्ट स्टेंजा, और यहाँ पर उन्होंने चर्चा की है फिजिकल ब्यूटी की, शरीर की सुंदरता की, बॉडीली ब्यूटी की एंड बॉडीली लव की। देखिए, he that loves a rosy cheek और ए कोरल लिप एडमायर्स। ही कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हो सकता है यहां पर, जो प्रेम करता है, जिसका प्रेम टिका हुआ है किस पर, ए रोजी चीक, गुलाब जैसे गाल। अब देखिए रोज लाइक चीक अगर कहा जाता तो सिमिली होता, और रोजी चीक कहा है तो ये मेटाफर है। अगर आप रोजी को कोई कलर मान के चलेंगे तो यहाँ कोई फिगर ऑफ स्पीच नहीं होगी, लेकिन आप गुलाब से बना हुआ शब्द मान रहे हैं इसे, तो ये रोजी चीक है और ये मेटाफर है। कोरल लिप, मूंगे जैसे होठ। अगर कोरल लाइक लिप होता तो यहाँ सिमिली होता, लेकिन ये कोरल लिप दिया है, यहाँ भी मेटाफर हो सकता है। तो he that loves a rosy cheek और ए कोरल लिप एडमायर्स, वो व्यक्ति जो प्रेम करता है रोजी चीक से या एडमायर्स, प्रशंसा करता है कोरल लिप की। तो इस स्टेंजा में आपके रोजी चीक है, कोरल लिप है या स्टार लाइक आइज है। सीधे सीधे आप एक लाइन में कह सकते हैं he that loves physical beauty, वह व्यक्ति जो शरीर की सुंदरता से प्रेम करता है। और तुमने हजार गाने सुने होंगे बॉलीवुड के, इन आंख नाक कान चाल बाल इन सारी चीज़ों पर, है ना, तो कोई नई बात नहीं है, समझ रहे होंगे आप। He that loves a rosy cheek, वो व्यक्ति जिसका प्रेम टिका हुआ है, जो प्रेम करता है किसी के गालों से, या प्रशंसा करता है किसी के मूंगे जैसे लाल होठों की, या from star like eyes doth seek, doth seek, seek मानी खोजना, और ये डथ मैंने बताया था, कल भी बताया था आपको पिछली वीडियो में, ये डज यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट को रेफर कर रहा है। सीक्स वो खोजता है, फ्रॉम स्टार लाइक आईज, किसी की सितारे जैसी आंखों से, ये सिमिली हो गया है। क्या खोजता है? फ्यूल, फ्यूल का मतलब है ईंधन। To maintain his fires, maintain मतलब बनाए रखना, और फायर्स का मतलब है ज्वाला, प्रेम की ज्वाला, प्रेम का दिया। देखिए कोई भी दीपक है, कोई भी दिया है, वो कब तक जलेगा? जब तक उसके अंदर फ्यूल रहेगा, जब तक उसके अंदर तेल रहेगा, तब तक वो जलेगा। जहां उसका तेल खत्म, जहां इसका ईंधन खत्म, वहां पर आग बुझ जाएगी, वहां पर वो दिया बुझ जाएगा। तो कहने का मतलब यह है, a person whose love is based on physical beauty, a person whose love totally depends on someone's beautiful eyes, someone's beautiful lips और समवन्स चीक्स। तो किसी का प्रेम अगर पूरी तरह फिजिकल ब्यूटी पर टिका हुआ है तो As old times makes these decay, old times का मतलब है ओल्ड एज, बुढ़ापा। मेक्स these decay, decay का मतलब नष्ट करना, मेक डिके नष्ट कर देगा। These, these किसके लिए आया है? ऐसी आंखों के लिए, ऐसी नाक के लिए, ऐसे कान के लिए, ऐसे गालों के लिए, ऐसे चीक के लिए, मतलब फिजिकल ब्यूटी के लिए। जो इन्होंने फिजिकल ब्यूटी के आइटम्स दिखाए हैं, आंख, नाक, कान, जो भी, उनके लिए है दीज। जब बुढ़ापा आएगा और इनको नष्ट कर देगा, जिन आंखों को देखकर कह रहा था कि इस जहां की नहीं है तुम्हारी आंखें, उन आंखों में हो जाएगा मोतियाबिंद। जिन होठों की वो तारीफ कर रहा था, एक दिन ऐसा आएगा मुंह में दांत नहीं रहेंगे और बिना दांतों के पोपला मुंह हो जाएगा, है ना। तो जब बुढ़ापा आएगा और इन सारी चीज़ों को नष्ट कर देगा, so his flames must waste away, तो उसके प्रेम की ज्वाला भी, उसके प्रेम का दिया भी वेस्ट अवे, बुझ जाएगा। फ्लेम मतलब ज्वाला होता है, वेस्ट अवे मतलब नष्ट होना, बुझ जाना। तो ये हैं आपकी छह लाइन, इनको जिनको आप ऐसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। एक्सप्लेनेशन के लिए एक वीडियो अलग से बनाऊंगा, फिलहाल मैं आपको बता देता हूं व्हाट डज इट मीन कि a person whose love is totally based on physical beauty, someone's beautiful eyes, someone's beautiful cheeks और someone's beautiful lips, will certainly end as soon as her physical beauty ends, her physical beauty passes away. जिस दिन उसकी शरीर की सुंदरता नष्ट हो जाएगी, उसका प्रेम भी पूरी तरह से नष्ट हो जाएगा। यानी जो a lamp of love which is enlightened by dint of physical beauty, ऐसा दिया जो शरीर की सुंदरता के ईंधन से जल रहा है, will be extinguished the day when old age approaches. जिस दिन बुढ़ापा आ जाएगा और इन सारी चीज़ों को नष्ट कर देगा, वो दिया भी बुझ जाएगा। So this stanza means to say that physical beauty is not permanent and nor is physical love. ना शरीर की सुंदरता टिकाऊ है और ना उस पर आधारित प्रेम। अब देखिए दूसरा स्टैंजा, जिसमें ये बात करते हैं स्पिरिचुअल ब्यूटी की, ये बात करते हैं मन की सुंदरता की, ये बात करते हैं गुणों की सुंदरता की। But a smooth and steadfast mind, gentle thoughts and calm desires, hearts with equal love combined, kindle never dying fires. यहां इन्होंने गुणों की चर्चा की है। Smooth and steadfast mind, mind यानी मन कैसा हो, स्मूथ हो, बिल्कुल सरल हो, सुलझा हुआ हो, जिसमें शक की गुंजाइश ना हो, जो शक्की नेचर का ना हो, है ना, ऐसा ना हो कि जो बात बात पर शक करता है, ओवर पजेसिव है, है ना। बिल्कुल सरल और सुबोध मन, सुलझा हुआ मन, और साथ ही साथ कैसा, स्टेडफास्ट, दृढ़, मजबूत, फर्म, है ना। ऐसा मन ना हो जो चंचल हो, रोज अपनी इच्छाएं बदलता हो, रोज अपनी टेंडेंसी बदलता हो, रोजाना उसकी चॉइस बदल जाती हो, तो ऐसा मन नहीं, बल्कि a smooth and steadfast mind, एक सरल, सुबोध, स्पष्ट एवं दृढ़ मन। Gentle thoughts and calm desires, सज्जन विचार, ऑनेस्ट विचार और साथ ही साथ काम डिजायर्स। काम डिजायर्स का मतलब है शांत इच्छाएं, ऐसा प्रेम जो किसी मतलब पर आधारित ना हो, किसी स्वार्थ पर आधारित ना हो, जो इच्छाओं पर आधारित ना हो, जो लस्ट पर आधारित ना हो। Hearts with equal love combined, और हार्ट ऐसे हों जो इक्वल, बराबरी के प्रेम से आपस में जुड़े हुए हों, जो, जो टू साइडेड हो, दोनों तरफ से इक्वल लव कंबाइंड हो, जहां ये सारे गुण मिल जाते हैं, जहां निस्वार्थ प्रेम होता है, जहां निष्काम प्रेम होता है, जहां सज्जन विचार होते हैं, जहां शांत इच्छाएं होती हैं, ये पूरा सब्जेक्ट बना और सबकी जॉइंट वर्ब है किंडल। प्रज्वलित करते हैं, जलाते हैं, रोशन करते हैं। ये सारे गुण मिलकर रोशन करते हैं क्या? नेवर डाइंग फायर्स। एक ऐसा दिया, एक ऐसी ज्वाला जो कभी नहीं बुझ सकती। Means to say that spiritual love, the love based on mind and heart, the love based on spiritual beauty, the love based on virtues is permanent. वो कैसा होता है? वो परमानेंट होता है, वो अमर हो जाता है। Even old age can not destroy it. बुढ़ापे के साथ साथ भी ये नष्ट नहीं होता है, ये परमानेंट होता है, लाइफ लॉन्ग चल सकता है। Even after life it can survive, जीवन के बाद भी ये चल सकता है। तो देखिए, मन की सुंदरता का एक सरल एग्जाम्पल मैं आपको दूं। When you are about to get married, शादी होने वाली होगी, तो आपके अंदर बहुत सारी चॉइसेस हो सकती हैं, आपकी इच्छाएं बहुत सारी हो सकती हैं कि हमारा जो पार्टनर हो वो कैसा हो या कैसी हो, उसकी हाइट कैसी हो, वो दिखने में कैसा हो, है ना, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन आपने कभी अपनी माँ के बारे में ऐसा नहीं सोचा होगा कि हमारी माँ ऐसी होती, उसकी हाइट ऐसी होती, उसका कलर ऐसा होता, है ना। मतलब माँ जैसी भी है, she is the most beautiful person for you, है ना। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा सुंदर वो आपके लिए है। उसको लेकर आपके मन में कभी कोई चॉइस नहीं रही, जैसी भी है वो आपके लिए बहुत खूबसूरत है। माँ का जो प्रेम है वो बिल्कुल सेल्फलेस है, माँ का जो प्रेम है वो अनकंडीशनल है, है ना। तो ऐसा लव भी एग्जिस्ट कर सकता है और हर रिश्ते में एग्जिस्ट कर सकता है, है। और जो True Beauty है, जो सच्ची सुंदरता है, जो गुणों की सुंदरता है, वो परमानेंट होती है। भगत सिंह के बारे में कभी भी सोचते हैं तो एक 24 साल का यंग मैन आपके सामने आ जाता है, है ना, He is a lovable personality, वो कभी भी बूढ़े नहीं होंगे। Not only in India, he is loved and admired in Pakistan also, है ना। तो गुणों की सुंदरता, मन की सुंदरता ऐसी होती है जिसका समय भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो परमानेंट होती है। मन की सुंदरता पर टिका हुआ प्रेम भी परमानेंट होता है। The spiritual beauty is permanent and the love based on spiritual beauty is also permanent. तो लास्ट में ये कहते हैं, शुरू की चार लाइन में उन्होंने बताया है कि स्मूथ एंड स्टेडफास्ट माइंड हो, जो मन है वो सरल, सुबोध, स्पष्ट हो, दृढ़ हो, और gentle thoughts and calm desires, सज्जन विचार और शांत इच्छाएं, निष्काम प्रेम। Hearts with equal love combined, यानी two sided feelings, equal feelings for each other, kindle, वो प्रज्वलित करती हैं नेवर डाइंग फायर्स, ऐसी प्रेम की ज्वाला जो कभी नहीं बुझती। वेयर these are not, और जहां पर ये गुण नहीं होते। लास्ट की दो लाइंस में पोइट ने कहा है कि जहां ये नहीं होते, क्या नहीं होते, जो शुरू की चार लाइन में इन्होंने गुण बताए हैं, जहां ये नहीं होते, आई डिस्पाइज, मुझे नफरत है, I dislike, I detest, I hate lovely cheeks और लिप्स और आइज। भाड़ में जाएं ऐसी आंखें, ऐसे नाक, ऐसे कान, ऐसे चीक, ऐसे लिप्स, जो भी हैं जो गुण रहित हैं, जिनमें वर्च्यू नहीं, वो ब्यूटी किसी काम की नहीं। तो ये स्टेंजा था आपका बेस्ड ऑन स्पिरिचुअल ब्यूटी। यही कविता का मेन सार है, उसका क्विंटेसेंस है, उसका निचोड़ है कि सच्ची सुंदरता ही, सच्चा प्रेम ही जीवन का आधार होता है। अगर ये Poem एक्सप्लेनेशन लिखने के लिए आपके एग्जाम में आती है, पहचानना बहुत आसान है। जो पहला स्टेंजा है उसकी स्टार्टिंग लाइंस में आपको चीक्स, लिप्स, आइज मिल जाएगा, और जो दूसरा स्टेंजा है उसकी लास्ट लाइन में आपको चीक्स, लिप्स और आइज मिल जाएगा। तो ये थी आपकी Poem. और अब आगे हम पढ़ते हैं इसका Central Idea कि Central Idea कैसे लिखा जा सकता है। तो देखिए, ये है Central Idea, True Beauty. The poem says that, कविता कहती है कि it is useless to run after physical beauty, शारीरिक सुंदरता के पीछे दौड़ना व्यर्थ है, निरर्थक है, क्योंकि इट इज ट्रांजिएंट। ट्रांजिएंट होता है क्षणिक, जो आज है कल नहीं रहेगा। इसका अपोजिट होता है परमानेंट। परमानेंट होती है कोई चीज ऐसी जो इमॉर्टल हो, सनातन हो, सदा सदा के लिए हो, और ट्रांजिएंट होता है क्षणिक, पल भर के लिए।
तो कविता कहती है कि शरीर की सुंदरता के पीछे दौड़ना व्यर्थ है क्योंकि ये क्षणिक होती है। It decays, यह नष्ट हो जाती है। डिके का मतलब नष्ट हो जाना, टू गेट डिस्ट्रॉयड, है ना, नष्ट हो जाती है। As the old age approaches, जैसे ही ओल्ड एज आती है, जैसे ही बुढ़ापा आता है। So the love based on physical beauty also decays, इसलिए जो प्रेम शरीर की सुंदरता पर, शारीरिक सुंदरता पर बेस्ड है, टिका हुआ है, ऑल्सो डिकेज, वह भी नष्ट हो जाता है। फिर आगे कहते हैं ट्रू ब्यूटी, सच्ची सुंदरता मीन्स, सच्ची सुंदरता का अर्थ है आत्मा और मन की सुंदरता। It lives, यह निवास करती है किसमें? वर्च्यूज में, गुणों में, सज्जन विचारों में, जेंटल थॉट्स में, एंड सेल्फलेस लव, और निस्वार्थ प्रेम में, निष्काम प्रेम में। It is immortal, और ये कैसी होती है? इमॉर्टल। और जो फिजिकल ब्यूटी है वो कैसी होती है? ट्रांजिएंट। ये होती है इमॉर्टल यानी कि अमर। तो जो सच्ची सुंदरता है वो अमर होती है। सो, इसलिए the love based on true beauty, सच्ची सुंदरता पर आधारित प्रेम भी कैसा होता है? इमॉर्टल, वो भी अमर होता है। यानी कि सच्ची सुंदरता अमर होती है और उस पर टिका हुआ प्रेम भी अमर होता है। ब्यूटी विदाउट वर्च्यूज, बिना गुणों के सुंदरता इज ऐसी होती है लाइक जैसे कि ए रोज विदाउट फ्रेग्रेंस, बिना खुशबू का गुलाब, या ए ट्री विदाउट शेड, या बिना छाया का कोई वृक्ष। ठीक है, बिना छाया का कोई वृक्ष। तो ये था आपका central idea of true beauty, and this poem is composed by Thomas Carew. अभी एक वीडियो हम एक्सप्लेनेशन पर और बनाएंगे, दस नंबर का एक्सप्लेनेशन आएगा, उसको भी हम लोग अच्छे से लिखना सीखेंगे। आज की हमारी वीडियो इतनी ही, अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी।